सद्गुरु जी, हमारे पास ई-मीडिया से आए कुछ सवाल भी हैं। एलेन हीस्ट्रॉन्ग का एक सवाल है। हमने भी अभी वीडियो में सद्गुरु जी को हिमालय पर दौड़ते, फुटबॉल खेलते और क्रिकेट खेलते देखा। तो एलेन पूछ रहे हैं कि हम हमेशा खुद को काम में लगाकर कैसे रखें?
काम में लगाकर। आपको हमेशा काम में लगे रहने की जरूरत नहीं है। अगर जीवन की मांग है, लोग मुझसे पूछते हैं आप इतने सक्रिय कैसे रहते हैं, क्योंकि आमतौर पर मेरा शेड्यूल दिन में 18 से 20 घंटे, हफ्ते के सातों दिन, साल के 365 दिन, कई सालों से लगातार ऐसा ही चल रहा है।
Why, why, why? What is it? I'm
मैं शिकायत कर रहा हूं और ये लड़का ताली बजा रहा है। तो लोग पूछते रहते हैं आप इतने सक्रिय कैसे हैं, आप ये कैसे करते हैं? देखिए, मैं मूल रूप से आलसी हूं। बस इतना है कि दुनिया के हालात कुछ करने की मांग करते हैं। मेरी चले तो मैं बस अपनी आंखें बंद करके बैठा रहूं। मैं इस तरह बना हूं कि अगर मैं अपनी आंखें बंद कर लूं तो मैं मरने तक यूं ही बैठ सकता हूं। सच में मेरी कुछ करने की कोई जरूरत नहीं है। मैं खुद को व्यस्त नहीं रख रहा हूं। बहुत कुछ किया जाना है इसलिए आप कर रहे हैं। लोग पूछते हैं सद्गुरु आपका सपना क्या है, आपका सपना क्या है? मेरा सपना है कि किसी दिन मैं बेरोजगार हो जाऊं। वो बहुत अच्छा दिन होगा।
Because if I am unemployed,
मैं बेरोजगार हूं यानी हर कोई शानदार जीवन जी रहा है। और क्या चाहिए, सपना पूरा हो गया। तो काम कोई ऐसी चीज नहीं है जो आप तय करते हैं। आप बस अपना इरादा तय कीजिए। काम दुनिया तय करेगी कि क्या और कितना करना है। इन, इन इकोनॉमिक फोरम वगैरह में, मैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में था, वहां एक व्यक्ति ने, हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के एक प्रोफेसर ने मुझसे पूछा, आप वो पेड़ लगाने वाले अद्भुत आदमी हैं। मैंने कहा नहीं, मैं पेड़ लगाने वाला नहीं हूं। नहीं नहीं, आपने लाखों पेड़ लगाए हैं। हाँ लगाए हैं, मगर मैं पेड़ लगाने वाला नहीं हूं।
<laughs>
फिर आप क्या करते हैं?
I said, uh, I make people flower.
मैंने कहा मैं लोगों को फूल की तरह खिलाता हूं, पेड़ नहीं लगाता। मैं पेड़ इसलिए लगा रहा हूं क्योंकि पेड़ जहां होने चाहिए वहां दिखते ही नहीं हैं। उन्हें जहां होना चाहिए था वहां वे नहीं हैं। ये कुछ ऐसा है, दो लोग सड़क के किनारे काम कर रहे थे। एक आदमी गड्ढे खोद रहा था, उसके पीछे दूसरा आदमी उन गड्ढों को भरता जा रहा था। एक और आदमी वहां से गुजर रहा था। उसने ये अजीब सा दृश्य देखा। एक आदमी गड्ढे खोदता है, दूसरा उसे भरता है। तो उसने रुककर पूछा, तुम लोग क्या कर रहे हो? ये कैसा काम हुआ? एक खोद रहा है, दूसरा भर रहा है। उन्होंने कहा, नहीं नहीं, बीच वाला बंदा छुट्टी पर है, वो पौधे लगाता है।
वो नहीं आया, हम अपना काम कर रहे हैं। बहुत से लोग इस तरह लगे हैं, मैं अपना काम कर रहा हूँ। आपका इस धरती पर कोई काम नहीं है। अगर धरती को, अगर दुनिया को काम की ज़रूरत होगी तो हम करेंगे, वरना मैं क्यों सोचूं कि यह मेरा काम है? सद्गुरु, आपका मिशन क्या है? कोई मिशन नहीं है, मैं बस थोड़ा समय काट रहा हूँ।
Because
क्योंकि आपको अपना मिशन रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। जीवन का अपना एक मिशन है। अगर आप किसी रूप में उसमें सहायता और सेवा कर सकते हैं तो कीजिए। आपका अपना मिशन क्यों होना चाहिए? क्या आप कोई तानाशाह है? सभी मिशनरी अनजाने में कहीं ना कहीं तानाशाह होते हैं, हाँ? जिन्हें लगता है कि उनके पास मिशन है। कोई मिशन नहीं है। जो ज़रूरी है आप कीजिए। खासकर जब आप एक बिज़नेस स्कूल में पढ़ते हैं और चीज़ों को मैनेज करने या बनाने में एक स्तर की काबिलियत हासिल करते हैं, आपको वो बनाना चाहिए जिसकी ज़रूरत है। ये नहीं कि कोई भी बकवास चीज़ बनाकर लोगों पर थोप दी। हाँ? हाँ या ना? आपको देखना चाहिए कि जीवन को बेहतर कैसे बनाएँ, ऐसी स्थितियों को कैसे सुलझाएँ जो ढेर सारे लोगों के लिए समस्या बनी हुई है। आपको मौजूदा स्थितियों के लिए समाधान खोजने चाहिए। और हाँ, ऐसे कई विशेषज्ञ हैं जो नई समस्याएँ पैदा करते रहते हैं, तो आपको समस्याओं की कभी कमी नहीं होगी। आपको बस समाधान तैयार करने, मिशन मोड में नहीं जाना है। वो मुसोलिनी के लिए है।